हेलो दोस्तों, यूपी बोर्ड रिजल्ट को लेकर कमेंट में बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर मैं इस जगह से हूँ, मेरा अभी रिजल्ट नहीं आया है। सबसे ज़्यादा वे विद्यार्थी परेशान हैं जिनका रिजल्ट withheld, Promoted या Absent है या आरएल हैं। आपको इस वीडियो में सारे डाउट क्लियर करेंगे। वे विद्यार्थी इस वीडियो को ज़रूर देखें जो withheld, Promoted या Absent हैं या आरएल हैं। तो यदि इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लें ताकि एजुकेशन से रिलेटेड हर जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा और हमारी बातों को ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, यदि आप Promoted, Absent व withheld हैं, आरएल हैं और यदि आपने री एग्ज़ाम का फॉर्म भरा है तो आप बहुत बुरी तरह फंस गए हैं। मैं आगे इसका कारण भी बताऊंगा। दोस्तों, यूपी बोर्ड के रिजल्ट नहीं आए हैं जिनके, या फिर वे छात्र जो Promoted, Absent या withheld या आरएल हैं, उनके रिजल्ट आएंगे। इसका भी कारण बताएंगे कि रिजल्ट क्यों आएंगे। देखो, जो छात्र बारहवीं के हैं उनके रिजल्ट आएंगे सौ परसेंट गारंटेड। अब इसका कारण बताता हूँ। जो भी विद्यार्थी Promoted, Absent या withheld हैं, यदि वे आगे की पढ़ाई के लिए किसी भी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो वहाँ तो सभी विद्यार्थियों का एडमिशन मेरिट के आधार पर या फिर बारहवीं पास होना चाहिए, तभी उनका एडमिशन हो पाएगा। ऐसे में यूपी बोर्ड रिजल्ट जारी करना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अभी कोई नोटिफिकेशन इस बारे में जारी नहीं किया गया है। रिजल्ट आएंगे ही आएंगे, ये सौ परसेंट गारंटेड मैं इस चैनल के माध्यम से बता रहा हूँ। अब छात्र कोई भी हो, चाहे withheld या Promoted या Absent या आरएल हो, वो छात्र यदि री एग्ज़ाम का फॉर्म भरा है तो वह बुरी तरह फंस गया है। कैसे? देखो, आप जो एग्ज़ाम जो री एग्ज़ाम कराया जाएगा अट्ठारह सितंबर से नौ अक्टूबर तक चलेगा और जो आपके रिजल्ट आएंगे अक्टूबर लास्ट वीक या नवंबर के फर्स्ट वीक में आएंगे, तब तक सभी यूनिवर्सिटी कॉलेज अपना एडमिशन करा चुके होंगे और फिर आपका एडमिशन आपका एडमिशन मिलना इम्पॉसिबल होगा। फिर आपका एक वर्ष ख़राब हो जाएगा। इसलिए यदि आपको री एग्ज़ाम फॉर्म भरा है तो आप ये यह री एग्ज़ाम न दें, रिजल्ट आपके पक्के आएंगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ। यदि और कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। यदि इस चैनल से नहीं जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।